नमस्कार, मैं हूं दीपिका शारदा और आप देख रहे हैं Jan Uday. वक्त हो चुका है देश और दुनिया की 10 बड़ी खबरों का, आइए रुक करते हैं। भारतीय खुफिया एजेंसी और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने देश में बम धमाकों का एक बड़ा षड्यंत्र नाकाम किया। आईएसआई के टेरर मॉड्यूल में शामिल छह आतंकी पकड़े गए। दिल्ली के निजी स्कूलों ने कक्षा छठी से कक्षा आठवीं तक के स्टूडेंट्स के लिए फिजिकल क्लास की दिल्ली सरकार से अनुमति मांगी है। जी मेंस परीक्षा परिणाम घोषित, 44 उम्मीदवारों ने पाया 100 परसेंटाइल, 18 को मिली फर्स्ट रैंक। बढ़ते हुए पेट्रोल और डीजल की कीमतों को देखकर सरकार पेट्रोल और डीजल को जीएसटी के दायरे में लाने का विचार कर रही है। राकेश टिकैत का तंज, कहा भाजपा के चच्चा जान है ओवैसी, इन पर कभी कोई केस नहीं होता। आईफोन 13 और आईफोन 13 मिनी को लॉन्च किया गया। आईफोन 13 मिनी की कीमत छह सौ निन्यानवे डॉलर से शुरू होगी, जबकि आईफोन 13 की कीमत सात सौ निन्यानवे डॉलर से शुरू होगी। पीएम मोदी अगले सप्ताह जाएंगे अमेरिका, 25 सितंबर को यूनाइटेड नेशनल असेंबली में देंगे भाषण। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के बारे में कई खुलासे सामने आ रहे हैं। ट्रंप के गुस्से से घबरा गए थे अमेरिकी सेना प्रमुख, चीन को दो बार सीक्रेट कॉल किया था। मेट गाला 2021, किम कार्दशियन की ड्रेस पर करीना कपूर ने किया रिएक्ट, सोशल मीडिया पर उड़ रहा है ड्रेस का मजाक। तो बात कर लेते हैं आज के इतिहास की। आज ही के दिन उन्नीस सौ उनसठ में भारत के राष्ट्रीय प्रसारण सेवा दूरदर्शन की शुरुआत हुई थी। देश दुनिया की 10 बड़ी खबरों में इतना ही। बाकी खबरों के लिए जुड़े रहिए Jan Uday के साथ।
Please like, subscribe our channel Jan Uday and hit the bell icon.